नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं रिलायंस पावर स्टॉक के बारे में। इस समय रिलायंस पावर के ट्रेंड देखेंगे तो पॉजिटिव में क्लोज होते हुए दिख रहा है। लास्ट एपिसोड में हमने कहा इस समय पावर स्टॉक अगर आप चाहें तो Reliance power, JP power, Suzlon, Tata power, Adani power जैसे स्टॉक्स को रडार पे ले सकते हैं अगर आपका होरिजन थ्री टू फाइव मंथ है तो। यहाँ देखेंगे कि पिछले फाइव डेज में ही स्टॉक में मोर देन फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा का तेजी आते हुए दिखा है। वो क्यों दिखा? क्योंकि पावर की जो डिमांड है वो काफ़ी बढ़ते दिख रहा है, जिसके लिए गवर्नमेंट ने सेक्शन 11 को इन्वोक करा और जिस प्रकार से गवर्नमेंट ने एग्रेसिवली जो है इसको इन्वोक करा और डिमांड बढ़ रहा है, तो एक्सपेक्टेशन है कि थ्री टू फाइव मंथ में ये आउट परफॉर्म करते दिखेंगे। यहाँ देखेंगे तो लगभग जो इसका प्राइस था, लगभग देखेंगे तो टेन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के आसपास का, और यहाँ से देखेंगे तो हाईएस्ट एवर डिलीवरी दिखा है more than one C one hundred C R के आसपास का। और इसके बाद से जो यहाँ देखेंगे जो यहाँ दिखा था, यहाँ देखेंगे लगभग ट्वेल्व सी आर के आसपास का वॉल्यूम दिखा था, और उसके बाद से कंटिन्यूस स्टॉक अपट्रेंड में जा रहा है, यानी यहाँ एकुमुलेट करा गया और उसके बाद जो है ट्रेंड कंटिन्यूस अपट्रेंड में दिख रहा है। जो रिटेल इन्वेस्टर है उसका पसंदीदा स्टॉक बन चुका है रिलायंस पावर। यहाँ देखेंगे Yes Bank, Tata Motors, Tata Power, Reliance Power, Life Insurance जैसे फाइव स्टॉक रहे जिसमें हाईएस्ट एवर रिटेल इन्वेस्टर की बाइंग दिखी है। यहाँ देखेंगे तो डिलीवरी काफ़ी बेटर दिख रहा है और इसका चूंकि एल्गोरिदम थोड़ा अलग होता है, ये वीकली टाइम फ्रेम पे दिखता है, तो यहाँ देखेंगे तो इसने अपने सेक्टर को आउट परफॉर्म करते हुए दिखा है। इसके साथ ही टेक्निकली देखेंगे तो एक वन साइडेड डाउन ट्रेंड रहा था, यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया और हमने कहा भी था नाइन से टेन के बीच का एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है और सिक्सटीन टू ट्वेंटी तक के लेवल दिखेंगे, यानी हंड्रेड परसेंट तक का gain next three to five month में दिख सकता है। नाइन के नीचे के चाहे तो एसएल को स्ट्रिक्टली फॉलो कर सकते हैं।